उनकी कॉमेडी, उनका हास्य का अंदाज हमेशा हमारे बीच में रहेगा, उनकी याद दिलाता रहेगा। वो हमारे बीच में, हम ये कभी भी सोच नहीं सकते थे कि इतनी जल्दी इतनी बड़ी हानि होगी और राजू श्रीवास्तव जी के बारे में ऐसी दुखद सूचना सुनने को मिलेगी। जब राजू श्रीवास्तव जी की हालत बिगड़ी तो पूरे देश ने उनके लिए प्रार्थनाएं की, सभी ने अपनी अपनी ब्लेसिंग्स की। कहीं ना कहीं माननीय राजू श्रीवास्तव जी हमारे बीच में जो उनका हास्य का अंदाज था, जो उनकी कॉमेडी थी, उसमें हमेशा वो हमारे बीच में बने रहेंगे।
गर्वित कैसा
अभी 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 सब बैठ के पूरा परिवार जो है वो दिल्ली पहुंच रहा है, वहां से सब बैठ के डिसाइड करेंगे और जैसा जो भी सूचना होगी वो आप लोगों को मिल जाएगी, सबको पता लग जाएगा। अभी कोई इस तरीके की अभी सूचना, अभी ऑफिशियल सूचना नहीं है कि उनका जो क्रीमेशन है वो कहाँ होगा। मुंबई में भी हो सकता है, लखनऊ में भी हो सकता है, कानपुर में भी हो सकता है, दिल्ली में भी हो सकता है। ये अभी डिसाइड किया जाएगा। सब लोग पहुंच रहे हैं, जैसे ही दिल्ली पहुंच के पूरा परिवार इकट्ठा होगा फिर उसके बाद देखा जाएगा कि वो क्रीमेशन जो है कहाँ कराना है। बाकी सदस्य सभी धीरे-धीरे दिल्ली पहुंचेंगे। अभी।
आप बड़ा क्लोज रहे।
ये देखिए, ये राजू श्रीवास्तव जी के जो निजी पीआरओ थे गर्वित।
बिल्कुल जी, कहीं ना कहीं अब हर तरफ दुखद और कानपुर क्योंकि उनका घर है और ऐसे में उनके घर के आसपास हर कोई आज दुखी नजर आ रहा है। हर कोई आज वो कभी महसूस नहीं किए होंगे, कभी उन्होंने कभी ऐसा सोचा ही नहीं होगा कि ऐसा भी सुनने को मिलेगा, ऐसी भी खबर सामने आएगी। जब आज जो जिनसे भी पूछें, उनके आसपास जो लोग रहते हैं उनसे अगर प्रतिक्रिया ली जाए तो कुछ भी उनके मन में विचार नहीं बचे, कुछ भी उनके मन में शब्द नहीं बचे हैं और है तो सिर्फ आंखों में आंसू है और सिर्फ दुख उनके मन को पहुंच रहा है, क्योंकि जो हंसाता है, जो व्यक्ति लोगों को हंसाने का काम करता है, जब आज उसने रुना रुलाने का काम कर दिया है तो कहीं ना कहीं आज हर कोई दुखी ज़रूर महसूस कर रहा है, क्योंकि सबने सोचा था कि वो एक बार फिर वापस आएंगे और जिस तरह से उनकी जो सेहत है, सेहत में सुधार हो रहा है और जिस तरह से लोगों के द्वारा प्रार्थना की जा रही थी, दुआएं मांगी जा रही थी, वो कहीं ना कहीं काम आएगी और एक बार फिर वो हम सबके बीच आ जाएंगे। देखिए, अब प्रतिक्रियाएं सामने आने लग गई है। सीएम शिवराज सिंह चौहान की तरफ से भी ट्वीट करके उनके निधन पर दुख जताया गया है और हर तरफ से अब प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। कहीं बॉलीवुड इंडस्ट्री में लोग काफ़ी ज़्यादा दुखद नजर आ रहे हैं, दुखी नजर आ रहे हैं। हर तरफ से उनके निधन पर दुख जता।